Hello everyone, welcome to PharmaRocks YouTube channel. PharmaRocks के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। आज के VIDEO LECTURE में हम डिटेल में स्टडी करेंगे पांच सबसे अच्छी पेप्टिक अल्सर की दवा के बारे में। पेप्टिक अल्सर मतलब कि ऐसी कंडीशन की जिसके अंदर आपके स्टमक के अंदर एक अल्सर बनता है कि जिसके कारण क्या होता है कि आपके, अ, पेट के अंदर तेज़ दर्द होता है, साथ ही आपका वजन जो है वो कम होता है, मतलब कि वजन घटता है और भूख में भी काफ़ी कमी आ जाती है कि जिसको, अ, गैस्ट्रिक अल्सर भी कहा जाता है। तो ये कंडीशन के इलाज के लिए पांच सबसे बेस्ट दवाइयाँ कौन सी है उसकी डिटेल स्टडी करेंगे आज के लेक्चर में। EXPERT LECTURE BY Amar sir, assistant professor and founder of PHARMAROCKS. Thank you for being PHARMAROCKS family. Updated रहिए फार्मा नॉलेज के साथ। सब्सक्राइब करें हमारा चैनल, साथों साथ सीखिए अलग-अलग बीमारियों के बारे में कि जैसे आज हम यहाँ पे पेप्टिक अल्सर के बारे में सीखेंगे, ऐसे ही बहुत सारे अलग-अलग बीमारियों के बारे में सीखे, दवाइयों के बारे में सीखे, उनके इलाज के बारे में, अ, मेडिसिन कोर्स के अंदर कि दवाइयों के basic use, dose, side effect, warning, contraindications को एक साल तक सीखे अफोर्डेबल प्राइस में PHARMAROCKS के ऐप पर। तो मेडिसिन कोर्स को एक्सेस करने के लिए हमें 9016312020 पे व्हाट्सएप कर सकते हैं। साथ ही हमारी सेकंड चैनल जिसका नाम है हॉलीवुड टू हिंदी एक्सप्रेस को जरूर से सब्सक्राइब करें, हमें सपोर्ट करें। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगी। तो ये चैनल हमने सिर्फ और सिर्फ मनोरंजन के पर्पज़ से बनाया है, तो इसे भी सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट करें। तो अब समझिए पेप्टिक अल्सर के बारे में। तो पेप्टिक अल्सर एक ऐसे मेडिकल कंडीशन है कि जिसके अंदर जो आपके स्टमक की लाइनिंग होती है वहाँ पे एक अल्सर बनता है। कि यहाँ पे आप देखो कि यहाँ पे जो एक अल्सर देखने को मिल रहा है, जो सौर जो है वो डेवलप होता है और ये धीरे-धीरे क्या होता है कि उसकी साइज़ जो है वो बढ़ती जाती है और पूरे स्टमक के अलग-अलग एरिया में फैलता है। फिर यहाँ पे आप देखो जो, अ, डिओडिनम का जो रीजन है वहाँ पे भी ये फैला हुआ देखने को मिलता है। कई बार ये एसिड ऊपर की ओर रिफ्लेक्स होने के कारण आपकी इसोफेगस के अंदर भी ये फैलता है। तो, अ, उसके कुछ रीजंस होते हैं स्पेशली कि जैसे कि कुछ दवाइयाँ कि non steroidal anti inflammatory drugs अगर आप लंबे समय तक लेते हैं तो उनकी साइड इफेक्ट के तौर पे आपको पेप्टिक अल्सर हो सकता है। फिर जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म है एच पाइलोरी, उसके इन्फेक्शन के कारण भी, अ, पेप्टिक अल्सर हो सकता है। तो ये धीरे-धीरे क्या होता है कि आपके इसोफेगस या फिर आपके स्मॉल इंटेस्टाइन में भी फैलता है और वहाँ पे, अ, अल्सर जो है वो प्रोड्यूस होता है। तो यहाँ पे आप ये डायग्राम में देखो कि यहाँ पे ये जो इस तरह से, अ, ये डैमेज हुआ है, अ, स्टमक के जो आपकी इनर लाइनिंग्स होती है और वहाँ पे ये अल्सर, और वहाँ से कई बार क्या होता है कि ब्लीडिंग भी होती है, अ, दर्द होता रहता है आपको पेट में। फिर, अ, शरीर आपके पेट के अंदर एसिड की मात्रा भी काफ़ी ज़्यादा बढ़ती रहती है। फिर यहाँ पे आप देखो कि जो अल्सर का जो कंडीशन है, तो, अ, ये कंडीशन के कारण काफ़ी पेनफुल कंडीशंस प्रोड्यूस होती है कि पेट में काफ़ी आपको दर्द रहता है।
और इसके कुछ रीजंस जाने तो प्राइमरी एक रीज़न है हेलिकोबैक्टर पाइलोरी बैक्टीरिया कि ये बैक्टीरिया क्या करते हैं कि आपके जो स्टमक की जो लाइनिंग्स होती है वहाँ पे जो है वो चिपक के खास कर रहते हैं और वहाँ पे ये बैक्टीरिया जो है वो अपना इन्फेक्शन करते हैं कि जिससे ये पेप्टिक अल्सर का प्रॉब्लम होता है। फिर कुछ दवाई है जैसे कि non steroidal anti inflammatory drugs अगर आप लंबे समय तक लेते हैं और प्रिकॉशंस नहीं रखते तो उनके कारण भी आपको ये प्रॉब्लम हो सकता है। फिर आप अल्कोहल का एक्सेसिव यूज़ करते हैं, फिर क्रोनिक वॉमिटिंग है आपको, मतलब कि काफ़ी ज़्यादा आपको वॉमिटिंग्स होती रही, फिर काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेस है आपकी लाइफ में, बाइल रिफ्लक्स हो रहा है, या फिर एस्पिरिन या फिर दूसरे कोई भी एंटी इन्फ्लेमेटरी ड्रग्स की जो नॉन स्टेरॉयडल है वो आप लंबे समय तक खाते हैं तो ये प्रॉब्लम हो सकती है। तो उसके कुछ सिम्टम्स जाने तो आपके अपर एब्डोमिनल में काफ़ी दर्द होता है। यहाँ पे आप देखो लिखा है कि अपर एब्डो अपर एब्डोमिनल पेन जो है वो देखने को मिलता है पेट के ऊपरी हिस्से में, कि ये जो डायग्राम में आप देखो तो ये वाले हिस्से में आपको जो है वो काफ़ी दर्द होता है कि जिसको हम कहते हैं कि अपर एब्डोमिनल जो है वो पेन होना। फिर आपके चेस्ट में पेन होता है कि जिसको कहते हैं कि सीने में दर्द होना, वहाँ पे जलन भी होती है, बेल्चिंग जैसा होता है, खट्टी डकारें आती है, सीने में जलन होती है आपको, अपाचन की कंडीशन, नोजिया वॉमिटिंग होती है, मतलब कि जी घबराता है, उल्टी होती है और काफ़ी ज़्यादा गैस भी कई बार बनती है और काफ़ी एक्सेसिव गैसेस भी आप पास करते अगर आपको पेप्टिक अल्सर है। तो और भी उसके सिम्टम्स हम देखें तो फटीग मतलब कि आपको कमजोरी जैसा हो सकता है और आपका पेट जो है वो फुल है ऐसा आपको फील होता है, आपकी भूख कम हो जाती है, पेट में अनकंफर्टेबल फील होता है, और हिकअप्स मतलब कि कई बार आपको जो है वो हिचकियाँ आती है, आपका स्टूल का कलर चेंज होता है और ब्लड जो है वो आता है वॉमिटिंग के अंदर। तो ये कुछ कॉम्प्लिकेशंस करता है पेप्टिक अल्सर। तो उसका डायग्नोसिस कैसे होता है, जैसे एंडोस्कोपी आप करा सकते हैं, बायोप्सी है, stool examination, blood examination, urea breath test कराते हैं, अपर जीआई बेरियम स्टडी और सिटी स्कैन जैसे अलग अलग डायग्नोस्टिक फीचर्स यूज़ किए जाते हैं जिससे निदान होता है कि आपको पेप्टिक अल्सर हुआ है। तो पांच सबसे बेस्ट दवाइयों का कॉम्बिनेशन क्या रहेगा, तो एक जो है वो आप एच टू ब्लॉकर्स दवाइयाँ यूज़ कर सकते हैं या फिर उनके ऑप्शन में प्रोटॉन पंप इनहिबिटर या फिर एंटासिड, ये तीनों में से आप जो है वो कोई एक ले सकते हैं एलोपैथिक दवाइयों में से। और साथों साथ आप हर्बल नेचुरल रेमेडीज़ भी ट्राई कर सकते हैं और उसके साथ कॉम्बिनेशन में ये एक दूसरा ऑप्शन रहेगा। तीसरा जो है तो प्रोटेक्टिव ड्रग्स का एक ऑप्शन रहता है। प्रोटेक्टिव ड्रग मतलब कि ऐसी दवाइयाँ की जो आप यहाँ पे जो ये अल्सर देख रहे हैं, उसके ऊपर एक प्रोटेक्टिव लेयर बनाती है कि जिससे क्या होता है कि वो अल्सर जो है वो ज़्यादा डैमेज नहीं होता और या फिर वो ज़्यादा फैलता नहीं और वहाँ पे हीलिंग की जो प्रोसेस है वो अच्छे से स्टार्ट होती है। तो इसके लिए ज़रूरी है कि आप प्रोटेक्टिव ड्रग भी और साथ में यूज़ करें। तो ये इस तरह से आप समझो कि ये जो तीन है उसमें से और कोई एक कोई एक ही क्लास का मेडिकेशन कि चाहे प्रोटॉन पंप इनहिबिटर में से आप कोई लेते हैं, एंटासिड में से चूज़ करते हैं, या फिर एच टू ब्लॉकर तीन में से कोई एक प्लस हर्बल नेचुरल रेमेडीज़ भी आप साथ में कर सकते हैं और एक प्रोटेक्टिव ड्रग का भी आपको साथ में ऑप्शन रखने की जिससे अल्सर की हीलिंग हो सके। चौथा है कि अगर ये अल्सर आपको हेलिकोबैक्टर पाइलोरी बैक्टीरिया से हुआ है तो उसके लिए एच एंटी एच पाइलोरी जो दवाई आती है वो भी आप कॉम्बिनेशन में खा सकता है। और एक आखिरी एक ऑप्शन रहता है कि ये सभी कॉम्बिनेशन से ठीक नहीं हो रहा तो आपके पास एक एच पी किट का ऑप्शन रहता है कि जो भी हम जानेंगे ये लेक्चर के अंदर। तो एच टू ब्लॉकर्स मतलब कि ऐसी दवाई है कि जो एसिडिटी कम करती है और एसिडिटी मतलब कि जो एसिड ज़्यादा बनता है आपके स्टमक के अंदर और उसके कारण समझो कि अल्सर और ज़्यादा डैमेज हो रहा है तो उसको रोकने का काम करेगी ये दवाइयाँ कि जैसे रेनिटिडिन है तो वो 150 मिलीग्राम दिन में दो बार के हिसाब से और या फिर 300 सौ एक ही टाइम पे पेशेंट लेता है। फेमोटिडिन में है और 20 मिलीग्राम दिन में दो बार, सिमेटिडिन 400 मिलीग्राम दो बार या फिर 800 सौ दिन में एक ही बार या फिर रॉक्साटिडिन 75 mg दिन में आप दो बार जो है वो खा सकते हैं। तो ये हो गई एच टू ब्लॉकर्स, बट ये दवाई कुछ साइड इफ़ेक्ट्स करती है, जैसे कि इनके कारण आपको कॉन्स्टिपेशन हो सकता है, कब्ज़ हो सकता है, डायरिया हो सकते हैं कुछ लोगों को, सोने में दिक्कत आती है, डिफ़िकल्टी स्लीपिंग, कुछ लोग ड्राई माउथ जैसा फील करते हैं कि आपका गला जैसे सूख रहा है, प्यास लग रही है, ऐसा फील करते हैं उनके साइड इफ़ेक्ट्स के तौर पे। ड्राई स्किन हो सकती है, सिर दर्द होना, कान में घंटी बजे ऐसा फील होने की जिसको टेनाइटस भी हम कहते हैं, या फिर और रनी नोज के बहती नाक जैसे कुछ side effects H two blocker दवाइयाँ कर सकती है। उनके ऑप्शन में जो आप यूज़ करते हैं वो है प्रोटॉन पंप इनहिबिटर, जैसे कि ओमिप्राजोल है तो उसका डोज रहता है ट्वेंटी से लेकर sixty M G per day. Pantoprazole है तो उसका डोज रहेगा चालीस से चालीस एम जी पर डे जितना रहेगा। रेबिप्राजोल भी twenty M G once a day. Lansoprazole समझो कि आप यूज़ करते तो पंद्रह से तीस एम जी दिन में एक बार, और डेक्स्ट्राबीप्राजोल आप यूज़ करो तो वो रहेगा दस से लेकर बीस एम जी पर डे के हिसाब से।
बट प्रोटॉन पंप इनहिबिटर्स को साइड इफेक्ट्स करती है, जैसे कि उनके कारण भी डायरिया या फिर कॉन्स्टिपेशन हो सकता है, पेट में दर्द होना, फ्लैटुलेंस मतलब कि गैस ज़्यादा जनरेट होना, हेडेक मतलब कि सिर दर्द, नोजिया, वॉमिटिंग, डिजीनेस या फीलिंग और बीइंग सिक, मतलब कि आपको ऐसा फील हो रहा है कि आप बीमार हो रहे हैं या फिर आपको जो है वो काफ़ी सिकनेस जैसा फील होता है। बोन फ्रैक्चर एक उसकी मेजर साइड इफेक्ट है कि आपके बोन को जो है वो वीक करती है और उनके कारण बोन फ्रैक्चर के कॉम्प्लिकेशंस हो सकते हैं उनके कारण, और ये दवाइयाँ आगे जाके आपके किडनीज भी ख़राब कर सकती है। तो ये दवाइयों के दो मेजर साइड इफ़ेक्ट है, एक तो बोन फ्रैक्चर और किडनी डैमेज। तो ये खास आपको ध्यान रखना है कि बहुत ज़्यादा लंबे समय तक ये दवाई आप यूज़ ना करें, या फिर आप एच टू ब्लॉकर्स भी यूज़ कर सकते हैं कि जिससे ये बोन फ्रैक्चर या फिर किडनी डैमेज जैसे साइड इफ़ेक्ट से आप बच सकें। फिर तीसरा ऑप्शन रहता है जो एसिड कम करने वाली दवाइयों में, वो है एंटासिड। तो मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड या फिर मिल्क ऑफ मैग्नीशिया है, magnesium trisilicate, aluminium hydroxide gel, magaldrate या फिर कैल्शियम कार्बोनेट कंटेनिंग बहुत सारे ऐसे एंटासिड सिरप है। जैसे कि आप यहाँ पे देखो कि रैनबैक्सी का है गैस्ट्रिड करके, फिर मिल्क ऑफ मैग्नीशिया भी बहुत सारे फार्मास्यूटिकल कंपनीज बनाते हैं, तो उसमें से कोई एक आप चूज़ कर सकते हैं। तो एक दवाई आप पेशेंट ऐसी खाते हैं कि जिससे उसके शरीर के अंदर एसिड सिक्रेशन कम हो। तो ये तीन ऑप्शन जो हमने देखे कि H two blocker, proton pump inhibitor या फिर एंटासिड, तीनों में से कोई एक आप चूज़ कर सकते हैं। और उनमें भी कोई एक दवाई जैसे कि प्रोटॉन पंप में ओमिप्राजोल, तो सिर्फ ओमिप्राजोल खाए, उसके साथ एच टू ब्लॉकर या फिर एंटासिड खाने की ज़रूरत नहीं है। फिर हर्बल नेचुरल रेमेडीज़ में जैसे कि आपको ये हिमकोसिड भी आप ले सकते हैं हिमालय का, कि जो एक नेचुरल रेमेडी है कि वो भी आपको एसिडिटी, ब्लोटिंग, पेट फूल जाना, खट्टी डकार आना जैसे जो सिम्टम्स होते हैं उसमें से रिलीफ मिलती है। और साथ ही साथ उसके ये अलग अलग फ्लेवर्स में भी आता है कि जिससे आपको काफ़ी अच्छा फील होता है माउथ के अंदर, कि जैसे बनाना फ्लेवर है, मिंट फ्लेवर और सौंफ का फ्लेवर भी उसमें आता है। फिर एस बी एल का निक्सोसिड भी आप यूज़ कर सकते हैं या फिर डाबर का पुदीन हरा। तो ये एक हर्बल नेचुरल रेमेडीज़ है। फिर प्रोटेक्टिव ड्रग की जो हमने बात की थी, तो अल्सर प्रोटेक्टिव में सबसे फेमस है सुक्रालफेट करके, यहाँ पे जो आप देख रहे हैं सुक्राफिल करके, उसका एक मार्केटेड फॉर्मुलेशन है, शेड्यूल एच ड्रग आती है और एक ग्राम के कंटेंट में ये अवेलेबल होती है। तो ये क्या करते हैं कि आपका जो अल्सर है उसके ऊपर एक प्रोटेक्टिव कोटिंग बनाता है कि जिससे उसकी जो लाइनिंग से उनका डैमेज जो है वो प्रिवेंट होता है और उसको हील करने में काफ़ी आसानी होती है, कि जिससे धीरे धीरे जो वहाँ पे जो घाव है वो अच्छे से रूज जाता है।
और आपको जो है वो अल्सर में से जो है वो काफ़ी राहत मिलती है उसके सिम्टम्स में से। तो इसका डोज रहता है कि एक ग्राम जितना पेशेंट दिन में टोटल चार बार यूज़ करता है तो एक आपके जो तीन मेजर मील है, जैसे कि आप ब्रेकफास्ट करते हैं, डिनर, लंच, उसके एक घंटे पहले और एक चौथा टैबलेट रात को सोते समय, मतलब कि चार ग्राम जितना पेशेंट दिन में रिसीव करता है। सुक्रालफेट कुछ साइड इफ़ेक्ट्स करती है, जैसे कि तो सबसे पहले ये दवाइयाँ कॉन्स्टिपेशन या फिर डायरिया करा सकती है, जैसे सभी क्लास में हमने देखा कि काफ़ी सारी दवाइयों की एक साइड इफ़ेक्ट होती है कि उनके कारण या फिर आपको डायरिया हो जाए या फिर कॉन्स्टिपेशन हो जाए, तो इसमें भी एक सेम है। नोजिया वॉमिटिंग करा सकती है, पेट में आपको अनकंफर्टेबल जैसा फील हो, इचिंग या फिर रैशेस के जो कुछ एलर्जिक रिएक्शंस के तौर पे होता है, डिजीनेस या फिर ड्राउसीनेस मतलब कि आपको नींद आए और स्लीप में प्रॉब्लम हो, तो ये ऑप्शन में रहता है कि चाहे ड्राउसीनेस जैसा फील हो या फिर इंसोम्निया, सिर दर्द या फिर बैक पेन जैसे कुछ साइड इफ़ेक्ट्स करती है सुक्रालफेट। वीडियो के बीच में मैं आपको बता दूं कि जो हमने सेकंड चैनल स्टार्ट की है एक मनोरंजन के पर्पज़ से, उससे आप ज़रूर सब्सक्राइब करें और हमें सपोर्ट करें। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने आपको दे दी है। तो अब चौथा ऑप्शन है आपके पास एंटी एच पाइलोरी ड्रग्स का, कि अगर रीज़न है हेलिकोबैक्टर पाइलोरी के कारण आपको ये प्रॉब्लम हुआ है, तो आपके पास ऑप्शंस रहते हैं एमोक्सिसिलिन के, क्लैरिथ्रोमाइसिन, मेट्रोनिडाजोल, टिनिडाजोल या फिर टेट्रासाइक्लिन का। तो ये दवाइयों को एंटी एच पाइलोरी ड्रग्स कहा जाता है कि ये जो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि हेलिकोबैक्टर पाइलोरी बैक्टीरिया ने आपके स्टमक के अंदर अल्सर किया है कि जिसके कारण गैस्ट्रिक अल्सर हो गया है या फिर पेप्टिक अल्सर है, डिओडिनल अल्सर है, तो उसको ट्रीट करने के लिए ये दवाई भी कॉम्बिनेशन में पेशेंट खा सकता है। फिर ये दवाई को साइड इफेक्ट्स करती है जैसे कि dizziness, headache, stomach upset, nausea, vomiting, loss of appetite, भूख कम हो जाना, डायरिया या फिर कॉन्स्टिपेशन या फिर मेटालिक टेस्ट आपको ये करा सकती है। पांचवा एक बेस्ट ऑप्शन है वो है एचपी किट कि अगर आपको ये इंडिविजुअल मेडिकेशंस का कॉम्बिनेशन नहीं बनाना है तो ऑलरेडी बहुत सारी अलग अलग फार्मास्यूटिकल कंपनीज ये एचपी किट डिज़ाइन करती है कि जिसके अंदर हम देखें तो स्पेशली जब रीज़न है हेलिकोबैक्टर पाइलोरी से आपको पेप्टिक अल्सर हुआ है तो उस वक्त ये किट सबसे बेस्ट रहती है कि जिसके अंदर ओमिप्राजोल, कि जैसे अभी हमने आगे देखा कि प्रोटॉन पंप इनहिबिटर मेडिकेशन है, फिर टिनिडाजोल और एमोक्सिसिलिन जैसे एंटीबायोटिक्स इसके अंदर दिए कि जो एक एंटी एच पाइलोरी हो गए कि ये दो मेडिकेशंस जो हमने आगे देखा कि एंटी एच पाइलोरी के तौर पे जो है वो यूज़ की जाएगी कि जिससे आप जो है वो प्रॉपर ये किट को यूज़ करते हैं कि जिससे आपका इन्फेक्शन जो है वो ट्रीट होता है। जैसे उसके डोज की हम बात करें तो एक किट जो है वो दिन में दो बार लेते हैं कि यहाँ पे आप देखो कि ये एच पी किट है तो ये एक मॉर्निंग की है और ये इवनिंग का किट लिया हुआ है। फिर मॉर्निंग में देखो लिखा है कि एमोक्सिसिलिन ए, टिनिडाजोल बी और ओमीप्राजोल सी। तो ये तीनों टैबलेट्स आप सुबह मॉर्निंग में खाते हैं और इवनिंग के लिए है एमोक्सिसिलिन और टिनिडाजोल और ओमीप्राजोल। ये मतलब कि दोनों मेडिकेशंस के प्रॉपर कलर के साथ और लेबलिंग के साथ आपको यहाँ पे दिया जाता है कि जिससे आपको मेडिसिन्स लेने में काफ़ी आसानी होती है। बट इसके कुछ साइड इफ़ेक्ट्स है जैसे कि diarrhoea, nausea, vomiting, stomach pain, flatulence, dizziness, tiredness, headache, skin rashes, dryness in mouth, metallic taste या फिर ब्लैक और ब्लैक और हैरी टंग जैसे कुछ साइड इफ़ेक्ट्स ये दवाइयाँ करती हैं। तो जैसे अभी हमने सीखा ये मेडिसिन कोर्स के अंदर आप ऐसे ही सीख सकते हैं कि जैसे पेप्टिक अल्सर का डिटेल ट्रीटमेंट सीखा, ऐसे ही बहुत से अलग अलग बीमारियों के डिटेल में ट्रीटमेंट सीखे मेडिसिन कोर्स में PHARMAROCKS के ऊपर एक साल तक अफोर्डेबल प्राइस में सीखे तो डिसीजन मेडिसिन कोर्स आपको मिल जाएगा अफोर्डेबल प्राइस में। व्हाट्सएप कर सकते हैं 901631 और 2020 पे, या फिर और डायरेक्टली ऐप डाउनलोड कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। हमारे सेकंड चैनल को भी सब्सक्राइब करें और हमें सपोर्ट करें। Good luck and all the best.